नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत करते हैं ClickToday के आज के इस वीडियो में। और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं पार्ट 1 स्पेशल एग्जामिनेशन को लेकर के, साथ ही पार्ट 3 रिजल्ट को लेकर के। तो आज के इस वीडियो में जो बने रहिएगा, साथ ही आपको बताते चले कि आज से विश्वविद्यालय और विश्वविद्यालय के अंतर्गत आने वाले जितने भी कॉलेजेस हैं वो सभी ओपन हो चुके हैं। तो अगर आपको कोई यूनिवर्सिटी से काम है तो यूनिवर्सिटी आज जा कर के अपना काम करवा सकते हैं, या फिर कॉलेज में अगर आपका कोई काम है तो कॉलेज से भी आप संपर्क करके अपना काम करवा सकते हैं, क्योंकि आज से यूनिवर्सिटी और कॉलेज पूर्ण रूप से अगले आने वाले 30 तारीख तक जो है खुली रहेगी। मे बी 30 तारीख से छुट्टी भी हो सकती है, अर्लियर जो है छुट्टी भी घोषित कर दी जाती है। तो दिवाली और छठ पूजा का छुट्टी 30 तारीख से हो सकता है, इसलिए आपको जो है जो भी काम करवाना है वो 30 तारीख से पहले करवा लें। तो चलिए आज के रिपोर्ट के ऊपर नजर डालते हैं। सबसे पहले तो बात करते हैं पार्ट 3 के रिजल्ट को लेकर के, क्योंकि पार्ट 3 का रिजल्ट अगर समय पे नहीं आता है तो जो 2021 से 24 सेशन के बीए, बीएससी और बीकॉम के छात्र एवं छात्राएं हैं वो बहुत सारे फॉर्म भरने से जो है वंचित रह जाएंगे। साथ ही अगर हम बात करें तो वो पीजी में एडमिशन लेने से भी अब वंचित हो चुके हैं, क्योंकि उनका रिजल्ट जो है टाइम पे नहीं आया और अभी जो है कॉपी चेकिंग की जांच शुरू भी नहीं कराई जा सकी है। जैसा कि रिपोर्ट पूर्व में आया था कि पहले जो है कॉपी की जांच, अ, पार्ट 3 की करवाई जाएगी, उसके बाद जो है सेकेंड सेमेस्टर की कॉपी की जांच होगी। लेकिन अगर बात करें तो अभी तो अभी फ़िलहाल सेकेंड सेमेस्टर की कॉपी की जांच तो हो रही है, लेकिन पार्ट 3 की कॉपी की जांच अभी तक के शुरू भी नहीं हो पाई है। सबसे पहले बताया जा रहा है कि जीएस की कॉपी चेक की जाएगी, क्योंकि ये जीएस कॉमन सब्जेक्ट होता है तो सबका जीएस का कॉपी चेक कर दिया जाएगा। उसके बाद ही जो है ऑनर्स की कॉपियाँ जो है चेक होनी शुरू हो पाएगी। तो अगर हम, अ, देखें तो जो कॉपी चेकिंग का कार्य है अगर इस महीने नहीं शुरू हो पाता है तो फिर अगले महीने अगर कॉपी चेकिंग शुरू भी होता है तो रिजल्ट दिसंबर से लेकर के फरवरी तक के बीच में जारी किया जा सकेगा। दिसंबर के आखिरी हफ्ते से लेकर के फरवरी तक का जो डेडलाइन हो सकता है, क्योंकि रिजल्ट टाइम पे आना बहुत ज़रूरी है। कॉपी जो है अभी तक के चेकिंग शुरू भी नहीं हो पाया है। क्या एक महीने में 7 लाख 8 लाख कॉपियाँ चेक हो पाएगी? आपको क्या अनुमान लगता है नीचे comment करके ज़रूर बताएं। हालांकि अगर दुरुस्त व्यवस्था के साथ कॉपी चेकिंग की जांच करवाई जाए तो कॉपी चेकिंग एक महीने के अंदर भी हो सकती है। और जो भी स्टूडेंट प्रमोटेड है उनका अगर रिजल्ट अभी तक के नहीं आ रखा है पार्ट 1 का, क्योंकि पार्ट 2 का रिजल्ट तो आ चुका है, और जो स्टूडेंट पार्ट 2 में फेल हो गए थे उनका पार्ट 3 का रिजल्ट जो है अगर घोषित होता भी है तो वो अमान्य कर दिया जाएगा। ज़्यादा जानकारी के लिए नीचे comment करके जो अपना सवाल पूछ सकते हैं। चलिए अब हम बात करते हैं पार्ट 1 स्पेशल परीक्षा को लेकर के। तो पार्ट 1 स्पेशल परीक्षा के रिपोर्ट के ऊपर अगर हम नज़र डालें तो 30,000 विद्यार्थी जो है देंगे पार्ट 1 की विशेष परीक्षा। विशेष परीक्षा के लिए जो है बहुत सारे स्टूडेंट अभी भी ये गुहार लगा रहे हैं कि फॉर्म भरने के लिए एक आखिरी तिथि जारी की जानी चाहिए। हालांकि हम आपको बताते चले कि 2 महीने तक जो है इसका फॉर्म भरवाया गया था पार्ट 1 स्पेशल परीक्षा का। बताया यह भी गया था कि पार्ट 3 की परीक्षा से पहले पार्ट 1 स्पेशल परीक्षा कंडक्ट करवाया जाएगा। हालांकि ये हो ना सका, रेगुलर सेशन का पहले जो है परीक्षा हुआ। उसके बाद अभी जो है ये बताया जा रहा है कि जो ये परीक्षा है ये दिवाली और छठ पूजा के बाद जो है अब करवाया जा सकेगा, जिसमें कि 2019 से 22 सेशन, 2020 से 23 सेशन और 2022 से 25 और 2021 से 24 सेशन वाले स्टूडेंट भी शामिल होकर के परीक्षा देने वाले हैं। अगर आपका इससे रिलेटेड कोई सवाल हो तो नीचे comment करके पूछिएगा। और अभी जो दुर्गा पूजा खत्म हुई, दशहरा ख़त्म हुई, इसकी छुट्टी बीत चुकी है। इस बीच जो भी कार्य है वो सिर्फ इस परीक्षा के फॉर्म भरवाने के लिए किए जा सकते हैं, क्योंकि एक आखिरी डेट और निकाला जा सकता है जिसमें कि विलंब शुल्क पाँच सौ रुपये के साथ जो है फॉर्म भरवाया जाएगा। तो जिन्होंने अभी तक के जो पार्ट वन स्पेशल परीक्षा का फॉर्म नहीं भरा है वो रेडी रहिए, जैसे ही नोटिफिकेशन आएगा आप सभी अपना अपना जो है फॉर्म भर लीजिएगा। तो ये रिपोर्ट है पार्ट 1 स्पेशल परीक्षा को लेकर के। पार्ट 1 स्पेशल परीक्षा अगले माह शुरू हो सकती है। फर्स्ट सेमेस्टर एग्जामिनेशन 2024 से 28 के साथ जो है 2022 से 25 का पार्ट 1 स्पेशल एग्जामिनेशन भी कंडक्ट करवाया जाएगा। तो आगे जो भी जैसा रिपोर्ट होगा आपको बताया जाएगा। अगर आपको इससे जुड़े हुए कोई भी सवाल या सुझाव हो तो नीचे comment करके पूछ लीजिएगा। अगर आपको पार्ट 1 का जो है क्वेश्चन चाहिए तो आप जो हमारे वेबसाइट से purchase कर सकते हैं, Question Bank वहाँ पे लगा हुआ है। बाकी अगर अधिक जानकारी चाहिए तो नीचे comment करना ना भूलें। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन करना ना भूलें। तो आज के वीडियो में इतना ही, तब तक के लिए हम चलते हैं, धन्यवाद, फिर मिलेंगे अगली वीडियो में।